तो hello friends, welcome back to my channel. और फ्रेंड, आज की Video Series के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं conversion from Mealy to Moore machine, यानी मीले मशीन को किस तरीके से हम मूरे मशीन में कन्वर्ट करेंगे, क्या उसका प्रोसेस रहेगा। इससे पूरे सेक्शन में हम लोगों ने मीले मशीन, मूरे मशीन और उसके डिफरेंस को देखा, न्यूमेरिकल क्वेश्चन को भी हमने प्रैक्टिस किया, तो चीज़ें वहाँ पर क्लियर हो गई होंगी। तो हम जान लेते हैं कि जो मीले मशीन होता है वो क्या करता है एक लाइन में, तो वो उसका जो आउटपुट होता है वो डिपेंड करता है उसके प्रेजेंट स्टेट पे और प्रेजेंट इनपुट पे, और मूरे मशीन का जो आउटपुट होता है वो डिपेंड करता है प्रेजेंट स्टेट पे। स्टेप वन में हम इसमें क्या करेंगे, स्टेप वन में कह रहा है कि ईच स्टेट, जिसे हम लोग क्यू आई कहेंगे, calculate the number of different output, यानी उस पर हम चेक करेंगे कि उस पर कितने डिफरेंट आउटपुट हैं that are available in I X table of the Mealy machine, जो अवेलेबल हो उसके आई एक्स टेबल में, जो उस मीले मशीन का टेबल हो उसमें। And second, copy state Q I if all the output of Q I are same, break into Q I into N state, यानी हम क्या करेंगे, उसको कॉपी करेंगे सारे, अगर आउटपुट अगर दो सेम होंगे तो हम उसको ब्रेक कर देंगे क्यू आई और एन टर्म में into state Q I N. Statement में घबराने की ज़रूरत नहीं है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन आप देखेंगे तो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ऐसा नहीं कि आपको देख लेना है कि अरे यार ये क्या हो रहा है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बस आप लिखते चलिए चीज़ों को। थर्ड स्टेप में कह रहा है कि if the output of initial state is zero, insert new initial state at the starting which given input gives one output. Okay, तो जब आपका इनिशियल जो स्टेट होगा ज़ीरो होगा, तो हम क्या करेंगे, एक न्यू स्टेट को जनरेट कर देंगे स्टार्टिंग को वन आउटपुट के द्वारा। ओके, तो यहाँ पे एक एग्जांपल दिया हुआ है, कह रहा है convert the following Mealy machine into the equivalent Moore machine, यानी जो मीले मशीन है उसको आपको मूरे मशीन में कन्वर्ट करना है। तो ये मशीन आपके सामने मौजूद है, आप इसके डायग्राम को प्रॉपर बना लीजिए। Q one, Q two, Q three, Q four आपको दिख रहा होगा। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें इसके ट्रांजिशन टेबल को बनाना है इस मीले मशीन के लिए। तो इस मीले मशीन के लिए हमने ट्रांजिशन टेबल बनाया, तो आपको पता है कि कौन कौन से स्टेट आपको हैं यहाँ पे। यहाँ पे state Q one, Q two, Q three, Q four है, क्लियर। और यहाँ पे स्टेट है, उसका आउटपुट है, स्टेट है, आउटपुट है। ए के लिए है, ये बी के लिए है, क्योंकि आपको पता है कि इसमें ए और बी यूज़ हो रहा है, तो ए बी हम बना देंगे और आपको आउटपुट ज़ीरो और वन इसमें आ रहा है। तो क्यू वन, क्यू वन से ए, ए कहाँ जा रहा है, ए पे आपका क्यू वन पर ही जा रहा है और उसका आउटपुट क्या आ रहा है, वन आ रहा है, क्लियर। अब क्यू वन से हम बी पे किससे द्वारा जा रहे हैं, क्यू वन से बी पे हम जा रहे हैं जीरो आउटपुट के द्वारा, तो जीरो लिख देंगे। फिर क्यू टू से फोर है, क्यू टू से फोर हम जा रहे हैं किसके माध्यम से, ए के माध्यम से, तो उसका आउटपुट क्या है, वन है, तो हमने वन लिख दिया। फिर क्यू टू से हम फोर जा रहे हैं किस पे, खुद पे, तो क्यू टू से हम क्या कर रहे हैं, फोर पे हम आ रहे हैं क्यू टू से क्यू फोर पे, तो उसका आउटपुट क्या है, बी पे वन है। ए और बी दोनों पे चेक करना है। क्यू थ्री है, क्यू थ्री ए किस कहाँ जा रहा है, क्यू टू पे, क्यू थ्री ए कहाँ जा रहा है, क्यू टू पे, तो यहाँ पे इसका आउटपुट क्या है, वन है। और क्यू थ्री बी कहाँ जा रहा है, क्यू थ्री पे, खुद पे जा रहा है, बी पे आउटपुट कितना है, वन है। अब क्यू फोर, क्यू फोर से हम कहाँ जाना है, हमें एस ए, ए स्टेट के द्वारा जीरो आउटपुट पे, तो क्यू थ्री से ए स्टेट द्वारा जीरो आउटपुट पे, सॉरी क्यू फोर, तो यहाँ पे बी है और यहाँ पे वन है, बी में वन आ जाएगा और ए में आपका क्या आ जाएगा, ए में आपका ज़ीरो आ जाएगा। क्लियर। तो इस तरीके से हमने इसके मीले टेबल को डिक्लेयर कर लिया। अब हम क्या करना है, इसको बनाना है। अब यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देनी है कि कौन सा दो रो आपका सिमिलर आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए ये आपका जो एलिमेंट है ये वाला क्यू फोर, ये आपका जो है वो सिमिलर आ रहा है। क्लियर, ये चीज़ें ध्यान में रखनी है, क्यू टू वाला और क्यू थ्री वाला। ओके, ये सारी चीज़ें। अब हमें क्या करना है, इसको डिवाइड करना है। तो यहाँ पे आपका एक पॉइंट यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिक्कत कर सकता है कि Q2 है, Q2 define हो रहा है दो में, एक Q0 में टू जीरो पे और Q21 पे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक ये आउटपुट आ रहा है, एक ये आ रहा है, यहाँ पे एक ये आ रहा है, एक ये आ रहा है, दो चीज़ें आपकी सिमिलर आ रही हैं। तो यहाँ पे टू जीरो पे आउटपुट जीरो हो जाएगा, टू वन पे आउटपुट वन हो जाएगा, और क्यू थ्री है तो क्यू थ्री जीरो पे क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, क्यू थ्री वन पे आपका वन आएगा। इस पॉइंट की मदद से हमें स्टेट को बनाना है। तो हमें मूरे मशीन में कन्वर्ट करना है, तो आपको पता है कि उसमें एक ही स्टेट होता है जो कि नेक्स्ट स्टेट होता है और एक आउटपुट होता है। तो प्रेजेंट स्टेट आपका Q one, Q one, Q two zero और वन हो जाएगा। अब हमें क्यू टू जीरो पे चेक करना है। क्यू टू जीरो पे यहाँ पे देखिए क्यू टू जीरो पे क्या आ रहा है, क्यू टू जीरो पे जीरो आउटपुट आपका आउटपुट आ रहा है, तो इसका आउटपुट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और यहाँ पे आपका Q four Q four as it is रहेगा। फिर Q two one, Q two one पे आपका आउटपुट क्या आ रहा था जो कि हमने बनाया था, क्यू टू वन पे आपका आउटपुट वन आ रहा है तो वन हमने लिख दिया। और इसका जो क्यू टू वन पे क्या आ रहा है आपका टू आ रहा है, क्यू टू और क्यू फोर, तो यहाँ पे क्यू टू और क्यू फोर हो जाएगा। अगर आप इसको देखेंगे डायग्राम के द्वारा तो, तो वहाँ पे हो जाएगा वो चीज़, और इसके अकॉर्डिंग ये चीज़ें हो जाएंगी। और आप इस डायग्राम के अकॉर्डिंग इस चीज़ को, इस टेबल को रिलेट कर सकते हैं। तो यहाँ के आपका जो सामने है जो इंटरफेस वो नज़र आ रहा होगा, तो आप चीज़ों को क्लियर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। आप एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। यहाँ पे आपको एक और एग्जाम्पल दिया है, आप इस एग्जाम्पल को क्लियर कर लीजिएगा क्योंकि बहुत ही ज़रूरी है और इस कंसेप्ट को समझना भी बेहद ज़रूरी है। क्लियर, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा, प्रैक्टिस पर ध्यान दीजिए। और एग्जाम्पल में अगर क्वेश्चन आए एग्जामिनेशन में तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ों को आपको बहुत ही शांत स्वभाव में करना है और टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ये न्यूमेरिकल पोर्शन है। अगर आप इसमें ज़्यादा मतलब कुछ ज़्यादा ही ओवर थिंकिंग कर देते हैं तो कोई दिक्कत परेशानी आपको हो सकती है। ओके, अगर वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.